So hey all student, welcome back to my YouTube channel. This is Himani Joshi from Haldwani, Uttarakhand. तो जैसे आपने मेरे से लाइव में, ठीक है, जो फ्राइडे को मैंने लाइव कंडक्ट कराई थी कल रात को, तो बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से क्वेश्चन कर रहे थे, हमें fees structure बता दो गवर्नमेंट कॉलेज का, चाहे वो GNM हो, चाहे anm हो, bsc nursing हो या paramedical हो। सो या here I am. तो यहाँ पर मैं fees structure लेकर आ रही हूँ आप लोगों के लिए, चाहे वो bsc nursing हो, paramedical हो, GNM हो, anm हो। तो यार मेरे पास एक नोटिस है, मतलब पीडीएफ था जो मैंने डाउनलोड करा था, ठीक है, पह, मतलब पहले का पीडीएफ है, तो आप उसके अकॉर्डिंग एक हिसाब लगा सकते हो कि आपकी फ़ीस कितनी जाने वाली है इस बार भी। सो यार स्टार्ट करते हैं वीडियो को और लेकर चलते हैं आपको उस नोटिस या फिर पीडीएफ की तरफ जिसमें आपको पूरा फीस का स्ट्रक्चर मिलेगा।
सो स्टूडेंट, ये रहा वो नोटिस जो कि hnbumu university द्वारा निकाला गया है। इसमें आप देखोगे कि G N M, A N M, B S C nursing, post basic B S C nursing, M S C nursing की फ़ीस दे रखी है। और फीस हमेशा गवर्नमेंट कॉलेज की सेम रहती है, चाहे वो हल्द्वानी हो, अल्मोड़ा हो, पिथौरागढ़ हो, कोई भी कॉलेज हो, बस मेस फीस थोड़ी आगे पीछे हो जाती है, ये मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, बट ओवरऑल फीस वही रह, रहती है, ठीक है ना। और ये है 2017, 18, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 22, 23 का भी fees structure यही रहने वाला है। तो don't worry, इसको लेके कोई कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो anm है, anm की यहाँ पर जो राज्य कोटे की सीट्स हैं और प्रबंधीय कोटे की सीट, राज्य कोटा मतलब जब आप लोग काउंसलिंग के थ्रू जाते हो गवर्नमेंट कॉलेज में, उसकी जो फीस anm में लगेगी वो लगेगी आपकी 41,800 प्रति वर्ष पूरे साल की। अगर यही आप प्राइवेट कॉलेज से करते हो तो आपको मिलेगा 52,800 प्रति वर्ष। और ये प्राइवेट कॉलेज वाले थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं या फिर कोई एडिशनल फीस भी हो सकती है उनके ड्रेस वगैरह को लेके। बट फिर GNM है, GNM की है 44,800 प्रति वर्ष और वहीं प्रबंधीय कोटे की बात करें तो 55,000 है। bsc nursing की गवर्नमेंट में है 61,600 और वहीं हम लोग प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो 72,600। इसमें आप लोग डायरेक्ट जाके प्रबंधीय कोटे से एडमिशन ले सकते हैं और गवर्नमेंट की ये है जो मैंने राज्य कोटे की सीट की फ़ीस है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। अब हम अगर नीचे करते हैं, नीचे को स्क्रॉल डाउन करते हैं तो हमें यहाँ पे post basic bsc nursing और msc nursing का भी fees structure दिखाई देगा। या तो यहाँ पे post basic bsc nursing की जो फीस है वो है 61,600 और प्रबंधकीय कोटे की है 72,600। msc nursing अगर आप करना चाहते हो तो 70,000 लगेगी और अगर प्रबंधकीय कोटे की बात करें तो आपकी 75,000 समथिंग कुछ आपकी यहाँ पर फीस लगने वाली है। तो ये ओवरऑल फीस हो गई है bsc nursing, anm, gnm, post basic msc nursing की। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि paramedical की फ़ीस कितनी लगने वाली है या फिर क्या fees structure रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपकी एडमिशन या फिर रजिस्ट्रेशन फीस जो only at the time of admission लगती है 500 है, 500 है। ट्यूशन फीस 35,000 समथिंग है, लाइब्रेरी फीस 1900 है, लेबोरेटरी फीस आपकी 2000 समथिंग है, गेम्स है कल्चरल एक्टिविटी की 500 है, आइडेंटिटी कार्ड की 100 रुपया है, एग्जामिनेशन फीस वो यूनिवर्सिटी आपके एग्जाम टाइम पर लेती है।
और जो यहाँ पर आपकी मेस फीस हो गई वो आ, मतलब कि मेस फीस सबकी अलग अलग होती है, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सिक्योरिटी हो गया फीस आपकी जो पाँच हज़ार है वो आपकी रिफंडेबल हो जाएगी बाद में, जैसा कि यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो। तो ओवरऑल एक टोटल जो हिसाब है वो आपका हो जाएगा पैंतालीस हज़ार paramedical की फ़ीस, ठीक है। तो इसमें आपका ओवरऑल पूरा खर्चा आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपको एक सुपरफिशियल लेवल पर समझ आ चुका होगा कि कितनी फ़ीस रहने वाली है BSc nursing, ANM, GNM, paramedical, post basic, MSc nursing. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, कुछ समझ आया होगा आपको इस वीडियो से।
ये था ओवरऑल fees structure जो कि आपको मैंने बता रखा है। I hope ये आपके लिए कुछ हेल्पफुल रहा होगा। कुछ और पूछना है कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स क्लियर कीजिए। अगली वीडियो किस पर बनाऊँ ये बताइए, और ऐसे मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Love you all.